मनीशा रानी से चिर्णने लगे हैं एलविश यादव व्लॉग में कह डाली बड़ी बात विल क्या है पूरी खबर आईए जानते हैं इस रिपोर्ट में एलविश यादव को बिग बॉस के OTT के सीजन टू में देखा गया था यहाँ एलविश यादव की बॉन्डिंग मनीशा रानी के साथ बेहत तगली नजर आई थी दोनों को एक साथ देखना फैंस को काफी पसंद आता था और फैंस ने तो दोनों को एक हैस्टैग भी दिया था एलविशा शोग खत्म होने के बाद दोनों का री यूनियन हुआ और साथ ही दोनों ने एक मुजिक वीडियो भी शूट किया इसकी पिक्स दोनों ने अपने सोशल मीडिया पर शियर की और एलविशा फैंस को मानो जैसे ट्रीट ही मिल गई दोनों इनके फ्विक पर खूब कॉमेंट करने लगे और खूब अपना प्यार लुटाने लगे अब रीसेंट व्लॉग में एलविश यादव ने कुछ ऐसा बोल दिया है जिससे देखकर ऐसा लग रहा है कि वो मनीशा रानी से ही चिड़ गया है या फिर वो अपने फैंस से ही चिड़ गया है दरसल Q&A सेशन में उन्होंने अपने फैंस कोई के चेतावनी दी उन्होंने कहा कि मेरा नाम आप ऐसे किसी के साथ भी मत जोड़ा करो मुझे अच्छा नहीं लगता है हाँ हैस्टैक तक तो ठीक है पर कुछ लोग ये भी कह देते हैं कि तुम्हें इसी लड़की के साथ रहनी चाहिए और तुम्हें किसी और के बारे में बात नहीं करनी चाहिए यही तुम्हारे लिए बेस्ट है तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और ये बात अलविश ने पहले भी कही थी कि उनका नाम दूसरों के साथ ना जोड़ा जाए उस वक्त ऐसा लग रहा था कि मानो अलविश कीरती को लेकर टारगेट कर रहे है पर अलविश का नाम कीरती के साथ और मनीशा के साथ खूब जोड़ा जाता है मनीशा और अलविश का तो एक हैस्टेग अलविशा भी है जिसके लाखो फैंस है और दोनों को साथ देखना भी पसंद करते है वही अब Elvish ने साफ साफ अपने फैंस को कह दिया है कि वो मनीशा के साथ ये किसी और के साथ मेरा नाम यू ना जोडे और अगर मैं किसी के साथ कोई वीडियो शूट करता हूँ तो वो ठीक है पर अगर आप उसके साथ मेरा नाम जोड कर ये कहने लगो इसी के साथ तुमें वीडियो बनाना है और इसी के साथ तुम रिशादी करनी है तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है Elvish फैंस की बात करें तो Elvish फैंस अकसर ही Elvish यादब को कहते हैं कि वो मनीशा के साथ रिलेशन्शिप में आ जाए मनीशा के साथ ही वो शादी करनी तो हो सकता है कि Elvish ने ये बात Elvish फैंस को ही कही है और एक तरीके से मनीशा को भी उन्होंने इसी तरीके से जवाब दे डाला है फिल्हाल क्या कहना है आपका इस रिपोर्ट पर और कैसी लगती है आपको मनीशा और Elvish की जोड़ी हमें कॉमेंट्स के जरीए सरूर बताएं